बैगन बढ़ता हमें बनाने के लिए मिर्ची यहां पर मैंने मिर्ची बारिक काट के रखे हुए है लहसुन प्याज एक मीडियम साइज का और कुछ मटर के दाने और यहां पर मैंने बैगन को अच्छे से रोस्ट कर लिया और साथ में दो टोमैटो को भी अच्छे से इस तरीके से आपको निकाल लेना है धिरे धिरे वह इसकी अपने आप खुद ही भाहर आ जाएगा अगर आप उसको ठंडे पानी में डालते हो तो ऐसे करके पूरा हमें क्लीन कर लेना उसका इसकीन उपर से और टोमैटो को भी ऐसे हमाई उसका जो बंड स्कीन था वो निक मैं दो चमच सरसो का तेल यूज कर रही हूं मस्टर्ड ओयल से अच्छा टेस्ट आता है तो आप किसी भी तरीके का भड़ता हो या चोखा हो उसमें हमें मस्टर्ड ओय का यूज करना चाहिए उससे टेस्ट है बहुत अच्छी आती है और यहां पर मैंने राई मस्टर्ड यहां पर लस्ट की मैंने 7-8 तल्या है उसको बारिक काटा है वह भी राचल देंगे दो चिलीज वह वी बारिक चॉप किया हुआ उसको भी डाल देंगे अब चाहे तो मतर डाल भी सकते है यह आपकी वर्जी अगर आपको नहीं पसंद है तो आपको ना डाले है ऐसको में प्यास को प्यास को प्यास को प्यास को पूरी तरीकी से बगर नहीं चाहिए और यह हमारा जो बैगन और यह टमाटो को मैंने काटके रखा था वह अब इसमी मिला देंगे क्यास को हमें स्लो फ्लेड में ही रखना है कुछ भी जलाना नहीं है कि वह ऐसे ही रोस्टेड है तो अगर इसके ऊपर अगर आपका मिसाला गला आता है या बटर वगड़ा जलता है तो फिर वह टेस्ट अच्छा नहीं आएगा और और पावरिंग हो जाएगा फिर तो फुर्ण पाच मिनिट तक हमें इसे बूंना है ताकि जो एक्स्ट्र जो इसमें पानी है बैंग और टमाटर को फूरा जो फूरा जो है वह वो जाए और इस तरीके से मिक्स हो जाए और वो पुरा नमक शोधन सार आप टेस्ट करके नमक डालेगा थिया थे सब्सक्राइब देख लिए अगर आप जादा लोग है आप शिसे साफ से नमक डाले और यह दिखिए यह बिल्कुल भग यह अच्छे शोगए बिल्कुल चावल के साथ भी खा सकते हो और यह बहुत ही अच्छी डिस है और इसके ऊपर से थोड़ा सा मस्टरड ऑईल टाल देंगे यह भी ऑप्शनल है अगर आपको मस्टरड ऑईल पसंद है तो आप डालो वर्ना और यह बैगन का वर्ता बिल्कुल रेडी है